तो साथियों हम हाजी रहन लेकर आपके लिए घटना चक्र द्रिष्टी की यह छठवी प्रैक्टिस सेट साथियों आपका जो एक्जाम होने वाला है उत्तर परदेश लोग सेवा द्वारा आयोजित यूपी PCS प्रिलिम्स दोहजर चौबिस का जो एक्जाम होने वाला है उ तो इसके पहले हम लोग यही समान अध्यन की यह 5 टेस्सरीज 5 प्रैक्टिस सेट को बहुत ही बेहतरीन तरीके से हमने साल्व गिया है अगर आप लोगों ने वीडियो को नहीं देखा है आप लोग जाकर जो है चैनल पर पहले उस पाचों जो है वीडियो को देखियेगा बहुत बहुत बहुतरिन साथियों, मैंने एक एक चीजों को बहुत बहुतरिन से बताया है, तो आज हम लोग ये घटना चक्र की ये छटुमी प्रैक्टिस को साल्व करने जा रहे हैं, आपको इसकी खासियत में बताया था साथियों आप सब को, कि घटना चक्र हमारे लिए क इतनी महत्तपूर होती है विश्वसनी और भरोसे मनसंस्था है। इसके जो प्रश्ण बनाए गए हैं साथ की विल बैलेंस तरीके से बनाए गए हैं। आपका मैं अगले वीडियों भी इसके खासियत पर चर्चा की थी। दो टाइप के इसमें परस्ण भरे गए हैं। एक तो पहले आपके UP-PCS के सेलबस को ध्यान में रखकर इसमें सारे परष्ण बनाए गए हैं। जिस तरीके से आपके एक्जाम में परश्ण पूछे जाते हैं। बिल्कुल उसी तरीके से, well-balance तरीके से इसमें प्रशन रखा गया है, तो जो प्रशन है, एक तो वो है, जो 10-20 साल में question पूछे गये हैं, विभिन आयोगों में ऐसे प्रशन जो हमेसा दोड़ते रहते हैं, जिनके आने की संभावन आधिक एक तो ऐसे प्रशन है, और दूस लेकिन current से जोड़कर GS के भी प्रशन पूछे जाते हैं, तो वो current मुद्दों से जोड़कर यही दो टाइप के प्रशन इसमें भरे गए हैं साथियों, आप लोग video को last तक देखिएगा, क्योंकि साथियों आजकाल बच्चों में यह जो site video देखते देखते उनकी patience कम होती जा रही है, वो जो है video पर लंबा समय तक नहीं टिक पाते हैं, जो उनको आगे चलकर खाम्याजा भुकटना पड़ता है, तो साथियों बहुत बहतरीन होगा, हमने एक एक चीजों को बहुत बहतरीन तरीके से बताया है साथियों, तो आप लोग अगर हमारी इस प्रयास को अगर थोड़ा सा भी अगर आप समझते होंगे, तो हमारे इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, और अगर आप लोग नए हैं तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दिना साथियों, बहुत बहतरीन, तो साथियों पहला प्रशन हमसे ये जानना चाह रहा है, ये ये जो सत्रा सतत विकास लच्छे हैं ये उससे संबनीत नहीं है, तो यही आपका उत्तर होगा, बाकि सब सत्रा सतत विकास लच्छों में वो हैं, जैसे ये देखें सवच जल एवन सवच्छता, ये जो है छठवा है, एस डेजी सिक्स में आता है, और सभी के लिए न्याय की पहुँच जो है, ये सभी के लिए न्याय की पहुँच है, एस डेजी सोला हुआ है, लेंगे समानता की बात किया है, एस डेजी पांचवा है, तो इसका मैं ट्रिक भी बताया हूँ, आप लोग याद कर लिजिएगा, ऐसे जोड कर, अपने हिसाफ से बना कर, आगे प्रसार तेजी से हो रहा है, इस वेरियंट का सबसे पहला मामला किस देश में दर्ज किया गया है, तो साथ ही हो, ये जो JN1 है, इसका पहला मामला, COVID-19 का एक नया वेरियंट है, क्यों सर, JN, तो कह रहा है, इसके प्रसार जो तेजी से हो रहा है, तो इसका पहला मामला कहा पर पाया गया था तेहीं आप से पूछना है सारी हो लगजंबर्ग विकल्प नमबर डी लगजंबर्ग में पाया गया था अगर भारत में इसका मामला कहां पाया गया था सबसे पहले अगर भारत की बात किया जातों साथियों भारत में केरल में सबसे पहले यह पाया गया थ यह कुरोना का यह नया variant आगे बढ़ें सातियों लोग तो सातियों यह तीसरा परश्न बहुत बहुत बहतरिन परश्न है आपसे पूछ रहा है कि तीन कथन दिया है तीनों कथनों को पढ़कर सही उत्तर आपको दे देना है तो आप जब पहला पढ़ेंगे, तो पहला क्या करा है कि उच्चतर अच्छांसों में, उच्चतर अच्छांसों की तुलना में निम्नतर अच्छांसों में जयो बिवेदता कम होती है, तो साथियों सीधा सीधा गलत करा है, आपके आँख में धूल जो करा है, यह गलत है, कै जयो बिविता बढ़ती जाती है, कम नहीं होती है, तो अगर हम लोग निमना च्छांस पर आएं, जयो बिविता बढ़ती जाती है, तो याद रखिए यह गलत हो गया, तो एक नहीं रहना चाहिए किसी विकल्प में, तो एक इसमें भी नहीं रहना चाहिए, देख रहे हैं, डूम प्ट भी होगा कि उत्तरा नहीं होगा हमने पढ़ा नहीं लेकिन் दूसरा या कियों सब्सक्राइबي सात्यूं वहां पर से निकाल करें से अमेशा धरी भरी रहते हैं तो यहां और तीसरा हो गया तीसरा वाला तो केवल दो सही है तो साथियों मैं समय लेकर आपको थोड़ा सा समय लेता हूं लेकिन चीजों को अच्छे से बताने और समझाने का प्रयास करता हूं साथियों, ऐसा नहीं हम चाहें उत्तर बता कर निकल लें, लेकिन साथियों वो सिर्फ वो एक तरह का नाइंसाफी होगा, चौथा में क्या कह रहा है, कराएं निमने लिखी पादपों में से किसका संग्रह अंग तना नहीं है, तो यानि कुछ प्लांट के नाम दिये गए हैं कराएं किसका संग्रह अंग तना नहीं है, तो आप लोग को मालूम हो गए साथियों, तना क्या होता है, एक भूमिगत तना का उधारण अधरक होता है, और ये अधरक होता है, और हल्दी भी होता है, और ये जो उपर का ये सब तो भूमिगत तने होते ह तो यह भी हो गया, आलू भी एक तरह का तना होता है, लेकिन यह जो शकरकंद यहां पर दिया है साथियों, यह तना नहीं, यह जड़ का अंग होता है, जड़ का संग्रहर होता है, तो बिकल्प D हमारा उत्तर होगा, शकरकंद जो है, यह जो है, तना का अंग नहीं है, यह ज समुव में इस्थित नहीं है तो कौन सा ऐसा राष्ट्री उद्यान है जो अंडमान और निकोबार तीप समुव में नहीं है तो उसी को पकड़ना है जो नहीं है तो साथियों महतमा गांधी समुद्री राष्ट्री उद्यान भी है अंडमान निकोबार में सैडल पीक भी है राश्टी उत्यान अंडमान निकुबार में रानी जहासी अंडमान निकुबार है यहाँ पर रानी जहासी समुद्री राश्टी उत्यान है तो कौन सा नहीं है तो बिकल्प नंबर डी तो यही हमारा डी उत्तर होगा यही जो है अंडमान निकुबार दीप समुव में नहीं है तो आप लोग सोच रहths अगर साथ हीूं तो ये कहां है सिरोई राश्टियु द्यान यह मडी पूर में है कहां है Mडी पूर में याद रखिये अग़े तो मड़ी पूर में और आप लोग Cannon अगर देखे और पड़े होंगे तो मड़ी सी ही जानकारी में हम उत्तर को निकाल कर लेके भाग सकते हैं एक सूची में दिया है आपको विटामिन के नाम और दूसरी सूची में दिया वो विटामिन किसमें पाये जाते हैं तो साथियों देखते हैं हम लोग यहां जो सबसे पहले क्लियर हो उसी को मिला देजिए तो हम स अलपा-लपा से सम्बंदित है, बिटामिन के, तो ये A वाला चार पर चला आएगा, और बिटामिन D जो हमारा इसातियों, कौड यक्रित तेल, कौड यक्रित तेल, इस पर चला आएगा, अब हम लोग एक बचा है, उसका रास्ता तो सिर्फ E वाले पर यही है, अब हम लोग बहुत बढ़ीया, आगे चलते हैं हम लोग सातो अमें देखते हैं क्या कह रहा है, सातोअ में साती हम से कहरा है, कि कौन सा युगम सही सुमेलित है, तो ऐसा कौन सा जोड़ा है, जो सही है, तीन गलत हैं, एक सही है, उस ही सही वाले को आप पकड लीजिये. तो पहला पकड़िये, पहला पढ़ेंगे क्या करा है, काबरताल जिल, काबरताल जिल साथियों यह कहां पर है, काबरताल जिल बिहार में है, महराश्ट में नहीं है, तो यह गलत हो गया, तो हमसे सही पूछा है, तो यह गलत हो गया, सही नहीं हुआ, काबरताल जिल कहां है, या बिहार में है, नंदा जिल साथियों, नंदा जिल जो है कहा है हमारा, या नंदा जिल गोवा में है, कहा है, गोवा में, और कोलेरू जिल साथियों कहा है, कोलेरू आंध प्रदेश में है, तमिलाडू में नहीं है, ए एंडी में लिग दे रहा हूं आंध प्रदे समझ जाईएगा और ये तीनों साथ ही जब गलत हो गया तो आपको एक लेंटी एक द्युद्स बचाएंन रहता है नाट है फर्नी ओड़न कि असलों पेनिल ить आपको यहां पर एक मैंने थोड़ा साएं लेंटी ऐस और डूढ्यक आवाश और अरी नुज़वलु policingई मेर्युद्स नहर हो गया यह सब लोटिक तो लेंटिक करा यानि ठहरा हुआ तो लेंटिक के अंतरगत नहीं आता है इसका मतलब लोटिक के अंतरगत आता है उल्टा सोची अब लेंटिक के अंतरगत नहीं है यानि लोटिक के अंतरगत है तो कौन लोटिक के अंतरगत है यानि कौन बहता ह बागी यह सब जो है लैंटिक में आते हैं थालाब आरद अवास के अंतरगत आते हैं तो बिकल्प सी हमारा उत्थर होगा थोड़ा सा समय देंगे आप बहुत कुछ सीख कर जाएंगे आपको एक एक चीज किलियर होगा तो कह रहा है नवे में कपड़ा मंत्राले ने हाल ही में जूट किसानों की सुविधा के लिए कौन सा एप्लिकेशन लांच किया है तो साथ यह पार्ट मित्रो नाम का एक अप्लिकेशन कपड़ा मंत्राले ने यह जो है लांच किया है यह वाला तो ये हमारा उत्तरसी हो जाएगा कपड़ा मंत्रा लेन तो और ये इसको बनाया किसने भारती जूट निगम ने बनाया है भारती जूट निगम ने ये पार्ट मित्रो एप्लिकेशन बनाया है आगे चले हम लोग देखते हैं हम लोग क्या कर रहा है इसमें कर रहा है कि समु पुद्री खत पर तो आ जो है आयोडेन का मुख्य सुरोथ होता है विकल्प नंबर ए हमारा उत्तर हो जाएगा आगे चले हम लोग देख रहे हैं इगरावे में हमें कंसेटुल टाइप का प्रशन दिया है बहुत बढ़ियां कहरा है असत्य बताईए कौन सा कथन असत्य है उसी को बताईए ध्यान देजिएगा असत्य पूछ रहा है तो असत्य पूछ रहा है तो हाटिस्पाट सब्द कह रहा है का प्रयोग वाल्टर जी रोसिन ने किया था तो साथियों गलत कह रहा है हाटिस्पाट सब्द का प्रयोग वाल्टर जी रोसिन नहीं करा है नार्मन ने किया था, उनका नार्मन करके नाम है, तो उन्होंने इसका किया था, तो आप लोग इसको याद रखेगा, नार्मन मायर्स, नार्मन मायर्स, इसको याद रखेगा, इन्होंने किया था, तो और जब विवेत्ता हाट स्पार्ट के वल उसकड़बंधी प्रदेशों में पा जाते हैं तो यह भी गलत हो गया तो दोनों के दोनों गलत हैं तो कर रहा है कौन सा असत्य है यानि दोनों असत्य है तो विकल्प नंबर हमारा क्या हो जाएगा इग्रहवे का जो है यह हो जाएगा दोनों असत्य हैं बहुत बढ़ियां आगे चलते हैं हम लोग देखते हैं 12 होए में क्या कह रहा है आपसे इसमें कह रहा है साथियों सरवाधिक वनावरण प्रतीसत वाला राज है यानि सबसे प्रतीसत के मामलें पूछ रहा है याद रखिएगा प्रतीसत के मामलें संग्छा के मामलें नहीं पूछ रहा है तो कह रहा है सरवाधिक वनावरण प्रती तो साथियों आप लोग को जान लेजिए सरवादी को नावरण पर तीसत वाला राज यहां पर हमारा जो उत्तर होगा यह मिजोरम होगा विकल्फ नंबर ए हो जाएगा हमारा तो मिजोरम होगा तो जो भारत वनिस्थिती रिपोर्ट 2021 में आई थी उसके अनुसार यह हम बात कर रहे हैं तो मिजोरम में 84% होगा अगर मिजोरम में पिछली वीडियो में आपको बताया था अरुडाचल परदेश होगा तो साथियों अगर मिजोरम न रहता आप मिजोरम न रहता उसके बाद आप मिघाले को लगाते मिघाले के बाद तीसरे नंबर पर आता है अरुड परदेश है, तो याद रखिएगा आप लोग, तो चलते हैं हम लोग 13 कुश्चन पर, देखते हैं क्या है हमारा यहां, तो 13 वाले में हमसे क्या पूछ रहा है, कह रहा है कौन सा कथन सत्त है, तो सत्त कथन को पकड़ कर हमें बिकल्प में OC को लगा देना है, तो पहला आप ज जैसे हम लोग अस्थल पर घास, उस, पेड़, पौधे प्राथमी कुदपादक होते हैं, शुर से अपना जो है बोजन प्राप्त करते हैं, ऐसे ही साथियों समुद्र में जो फाइटो प्लेंक्टन होती हैं, यह प्राथमी कुदपादक होते हैं, छोटी मचलियां इन्हें बड़ी मचलियां खाती हैं, यानि फाइटो प्लेंक्टन प्राथमी कुदपादक होते हैं, तो यह बात सत्य है, दूसरा अगर हम पढ़ते हैं, तो फाइटो प्लेंक्टन अपना भोजन प्रकार संसलेशन किरिया दारा निर्मित नहीं करता है, नहीं मेरे भाई यह गलत ह हो गया, फाइटो प्लेंक्टन अपना भोजन प्रकार संसलेशन के माध्यम से ही करता है, तो यह गलत हो गया दूसरा, तो विकल्फ हमारा केवल एक सही है, आगे देखें हम लोग चवड़ में, चवड़ में साथियों कह रहा है, भारत में सिक्कों की ढलाई कहां होती है, तो इसके लिए एक ट्रीक होता है साथियों हमारा, तो एक ट्रीक आप लोग जान लेए, पहले पहले जो था यह मुंबई कोलकाता हैदराबाद में ढलाई होती थी, लेकिन बाद में यह उत्तर प्रदेश के नोएडा में भी खोला गया, तो इसका एक ट्रीक यार के लिए अ से मुंबई, क से कोलकाता, H से हैदराबाद, A से, N से नोएडा, तो मखन, यह मखन लिखा गया, तो मखन याद रखेगे, तो हमें याद हो जाएगा मखन में यह सिको की डहलाई होती है, और जहां सिको की डहलाई होती है, उससे हम लोग टकसाल करते हैं, टकसाल, याद चलें या कभी-कभी आपको ऐसा इसके राज अभी तो ये छेत्र दिया जैसे ऐसे कभी-कभी दे देगा मुंबई ये महराश्ट में है एक और कोलकाता वेश्ट बंगाल में है और हैदराबाद तेलंगाना में है और नुएडा यूपी में है तो कभी-कभी ऐसे राज्यों क पर नाम देकर पूछ लेगा तो कंफ्यूज न होईएगा पंदरा में देखते हैं क्या है निमनलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है तो कौन सा कथन गलत है साथियों उसी को हमें पकड़ना है तो जो गलत है तो कह रहा है गिरूई रोग गेहों में पाया जाता है तो गि धुबक्ल सही और जूठ कंट जिसे इंगलिज में फाल्स स्मट बोलते हैं करा है जो में पाया जाता है नहीं सात्रियों यह जिसे ग्हूंज में पाया जो उत्पादन 70-80% गिर जाता है धान का, उसकी बाली में रोग लग जाता है, तो यही सही यही गलत था, तो हमसे गलत का उत्तर पूशा था, तो गलत यही था, सी वाला हमारा उत्तर होगा, और आप लोग जानते हैं, खैरा भी धान में पाये जाने वाला इक तरह का रोग ह होता है, यहाँ पर कुछ आपको दिये हैं, नाम, तो उसी नाम में से पढ़कर बताना है, ऐसा कौन सा मतलब तत्त्त है, जो जैव उरोवरग के रूप में परियोग होता है, तो आप लोग को जान लेजिए साथि, यहाँ पर नीम लेपित यूरिया जो दिया है, यह जैव होता है, आपके फसलों को, क्योंकि ओधिरे-धिरे गलती है, तो चार गलत हो गया, चार नहीं होगा जो है, जिस में चार होगा उगलत हो जाएगा, इसमें चार है, यह घलत है, यह जैव तो नॉसटाग भी जयोअरोवरक के रूप में प्रियोग होता है, सायनोबैक्टेर या एना बिना तो बिकल्प नंबर हमारा C हो जाएगा यही सत्य है आगे बड़े हम लोग 17 में 17 में साथ ही हमसे क्या पूछ रहा है देख रहे हैं बहुत पढ़ियां सवाल है यह कह रहा है कि डाक्टर वी मोहिनी गिरी डाक्टर वी मोहिनी गिरी जिनका हाल ही में निधन हो पूर्वे यह जो है भारत की पूर्राश्पती वी गिरी की पुत्र वधु यानि पतो हो थी है तो एक तो यह बात सही है तो इनहीं कतनों पर हमें असत्य गताना है लेकिन यह तो सत्य है असत्य नहीं है और पहला करा है कि 1971 में War B does Association की स्थापना की थी ये ये भी बात सई है और C वाला करा है कि ये राश्टी महिला आयोक की दूसरी महिला अध्याश्च थी सात्यों यस ये भी बात सई है 90 के दसक में तो ये तीनों बाते सही हैं साथियों इसका मतलब d वाला गलत होगा जब हम कंफर्म है हाँ ये तीनों सही हैं तो d वाला ही गलत होगा कह रहा है 2007 में इन्हें पदम विभूषण से सम्मानित किया गया तो नहीं साथियों पदम भूषण से सम्मानित किया गया पदम विभूषण से नहीं तो यह गलत हो जाएगा तो D वाला हमारा सही उत्तर होगा आगे चले हम लोग देखते हैं 18 में 18 में साथियों हमसे क्या पूछय रहा है देखें 18 में हमसे कह रहा है कि परिमारात्मक साख नियंतर्ण की बिधी में शामिल क्या होता है तो आप लोगों को मालू है शाख परिमारातमक शाखनियंतर दो तरह के होते हैं साथियों एक परिमारातमक शाखनियंतर एक चैनातमक शाखनियंतर तो परिमारातमक शाखनियंतर में साथियों बैंकदर आता है परिवरतन शील कोश आता है खुली बाजार कारवाही आता है सीमांत अस्थाई सुविधा दर आत निउन्तम सीमा नैतिक दबाओ ये सब उसमें आते हैं तो फिलहाल ये सभी के सभी परिमाडात्मक साथ में अंतरण थे आगे देखें हम लोगों 19 में कह रहा है युनेस्को द्वारा मैन एंड बायोस्फियर प्रोग्राम युनेस्को द्वारा मैन एंड बायोस्फियर प्रोग्राम की सुरुवात कब हुई थी साथियों तो 1971 में हुई थी क्यों हुई थी मानो और पर्या उरण के बीच संबंद सुधारने के लिए तो अब विखल्प नंबर ए हो जाएगा 1971 में सुधारने 20 में देखते हैं साथियों बहुत बड़ी है यह थोड़ायोस देवात कणा पड़ेगा से बहुत चाहिएम सौठें धी संब्सके पहले कौण हुगा उसके बाद कौण हुगा तो जेट में दिखेंगा भोसं जै रहेगा से में लगाना है तो दिमाख लगाए थोड़ा से अपनी बुद्धी का प्रयोग कीजिए ये प्रारूप समीत की नियुक्ति तो आप लोग यहां सोच कर देखिए सबसे पहले जो है यह उद्देश सन्विधान सभा में उद्देश का प्रस्ताव प्रस्तूत किया गया था नेवरुजी के द्व हुई थी प्रारूप समीत की ते प्रारूप समीत की वाला आ जायेगा फिर आप लोंको मालूम होगा सनमिधान बारती सनमीधान को अंगी कृत किया गया था यानी बनाया गया था कब 26 नौन्वर 1949 को सन्मिधान बन कर तयार हो गया था और सन्मिधान को प्रवित्ति होने किती थी यानि लागू होने किती थी यह 26 यन्वरी 1950 को हुआ था तो यह सब चीजों को थोड़ा सा अगर याद रहे आपको तो इसका मतलब सबसे अंत में कौन हुआ था सनमिदान यहीं लागू हुआ था 26 जौनवरी 1950 तीन सबसे अंत में रहना चाहिए तो तीन सबसे अंत में कहां है यहां है यहां है यानि उत्तर यह नहीं हो सकता यह नहीं हो सकता तो अब पहले नंबर पर कौन होगा पहले नमबर में बताया है ये चौथा होगा क्योंकि सबसे पहले संविधान का उद्देश प्रस्ताव ही पेस किया गया था तो चौथा पहले नमबर पो होगा यानि उत्तर यही हो जाएगा हमारा ये वाला पहला बहुत बढ़ियां इसी तरीके से आप भी उत्तर निकाला करिए दिमाग लगा के थोड़ा सा 21 वाले में लोग देखते हैं क्या है यहाँ तो 21 वाले में साथियों बहुत बढ़ियां आजकल कथन कारण वाले सवाल मैचिंग वाले सवाल बहुत पुछे जा रहे हैं कथन है कारण है पढ़कर हमें सही उत्तर देना है तो कह रहा है कारबन मोनो आकसाइड एक घहातक वायू प्रदूशक है यस मेरे भाई बहुत घहातक वायू प्रदूशक है हमारे जो हिमोगलोबीन है उससे जो है आकसीजन को तुलना में साइकोड़ो गुना तेजी से ये जुडती है carbon monoxide, जब जुड़ जाती है हमारा oxygen बेचारा नहीं जुड़ पाता है, जिससे हमें तरह-तरह की बिमारिया होती हैं और मित्यू हो जाती है, तो ये सई है, कारण क्या करा है, carbon monoxide आसानी से रक्त में घुल जाती है, वही बात जो म मारा हो जाएगा यही सर्थे हैं बहुत बढ़ियां आगे चलते हैं हम लोग देखते हैं 22 में 22 में साथियों यहां पर भी थोड़ा सा एक से बढ़कर एक प्रश्ण है साथियों विल बैलेंस तरीके से पनाए गए इसमे 22 हमें कर रहा है कौन सा फ़र्म पावर जो ठरमल पावर लगाए गये हैं वह फर मल पाववर में जो कुला जलाये जाते हैं तो उसके कुला जलाने से क्या उस सरत होता है साथ यहीं हाने अपलोग को मालूम होगा कार्बंडा यहां लिए आक्साइड उसर जित्थ होती है CO2 ये nitrogen के आकसाइड उसरजित होते हैं sulfur के आकसाइड उसरजित होते हैं sodium के आकसाइड यहां उपस्तित नहीं होते हैं तो ये चौथा नहीं होगा तो चौथा जहां होगा उसे कार देजिए ये गलत हो जाएगा तो इसका मतलब केवल 1,2,3 D वाला हमारा उत्तर होगा आगे चले हम लोग 23 में देखते हैं बहुत बढ़ियां सावाल क्या कर रहा है एक सही सुमेलित नहीं है कौन सा सही सुमेलित नहीं है साथियों उसी को पकड़िए आप तो अनुछेद जो है 39 कुल SPDP से सम्मंदि जो अनुछेद दिएगे हैं उसी से पूछ रहा है तो आप लोगों को मालू होगा SPDP गवारे में भाग चार अनुछेद 36 से 51 तक तो अनुछेद जो 49 ए है वो कहता है समान नयाय और निसुल्त बिधिक सहायता के बारें बात करता है तो ये सत्य है उन्ही फार्म सिविल कोट की बात कर रहा है ये भी सही है और जब ये तीनों सही है साथियों गलत तो येही होगा क्वाला तो ये गलत है अनुछेद 48 साथियों ये नयाई पालिक्या और कारपालिक्या के पिठक करण से संबन्दित नहीं है तो यह पशुपालन एवाम क्रिसी से संबंदी थे 49 वाली तो याद रखेगा आप लोग 24 में हम लोग देखते हैं 24 में हमारा क्या है देखते हैं साथियों बहुत बढ़िया मिलान वाले सवाल है बहुत बहतरिन एक तरफ हमारे जयो मंडल रिजर्व है दूसरी तरफ उसका लोकेशन है कौन सा जयो मंडल कहां पे है उसी को मिला दीजिए आप तो सबसे पहले आप लोग को जो किल्यर होगा उसी को मिला यह • पन्ना जो है कहां है • तो और अचान कमार अमरकंटक- इह76 गर में देख लेते हैं हम उसको A वाला हमारा 3 पर जाना चाहिए B वाला 4 पर जाना चाहिए B वाला 4 पर जाना चाहिए D वाला A पर आना चाहिए तो B होगा बिकल्प B हमारा उत्तर होगा ये वाला तो बहुत बढ़ियां आगे चलते हैं हम लोग पचीस में देखते हैं क्या कर रहा है पचीस में साथियों हमसे पूछ रहा है कि बिस्वसनी प्रतिभूतियों से तातपर ऐसे कंपनियों के शेयर से है जिनकी यानि बिस्वसनी प्रतिभूतियों से तातपर ऐसे कंपनियों से ऐसे कंपनियों के शेयर से है जिनकी जिनकी उच्छ मैनेजमेंट हो, सेयर पर लगातार उची तर का लाब हो, तो इन सभी यानि उत्तर हमारा D हो जाएगा, इसका कहने का मतलब कहा है, जो प्रतिखुतियां होती गारंटी होती है, विस्वसनी गारंटी से तात पर किन कंपनियों के शेयर से होता है, तो जिनकी यह यह क् उपर के तीनों, 26 में क्या कह रहा है, मिस यूनिवर्स 2023 का खिताब जीतने वाली शेनीन पलाश्योस किस देश से सम्बंदित हैं, तो शेनीन पलाश्योस साथियों मिस यूनिवर्स का खिताब जीतने हैं 2023 का, तो आप लोग को मालू होगे, यह मिस यूनिवर्स जो एक सुन आपसे यह पूछ रहा है तो साथियों जो प्रतियोगिता हुआ 2023 में अल सलवा डोर में हुआ था तो यह जो अल सलवा डोर दिया यहां तो क्यों प्रतियोगिता हुआ था यह मिस यूनिवर्स का लेकिन यह पुछरा जो जीती थी शेनीन पलासियोस यह किस देश से संबंदी थी साथियों तो यह निकारा गुवा से संबंदी थी विकल्प नंबर हमारा ए हो जाएगा निकारा गुवा से आगे देखें 27 में क्या कह रहा है हमारे तो साथियों 27 में हमें कह रहा है कि उत्तर प्रदेश निमलिखित में से मुख्यतक किस जिले में रटावल आम का उच उत्पादन किया जाता है तो रटावल आम का उत्पादन उत्तर प्रदेश में कहां किया जाता है तो बागपत में विकल्प नंबर भी हो जाएगा हमारा बागपत में बहुत बढ़िया साथियों आगे चलते हैं लोग 28 में देखते हैं स्वरी देखते हैं 28 में क्या कह रहा है तो इसमें साथियों कह रहा है कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है तो कौन सा सही सुमिलित नहीं है उसी को पकड़ लीजिया बस चंदरप्रभा वन्यजू बिहार चंदवली में है नाम से ही लग रहा है चंदरप्रभा चंदवली ये चंदवली में है और ये ये तो सही है लेकिन हमें गलत को बताना है कछुगा वन्यजू बिहार वाराणश घ्षई में है ये भी सही है किशन पुरव अजय सती ओं यह बहराइश में नहीं है लखमी पूर है लखमी पूर क्षी एल के मृट यह लिख कीश는데 की तो यहां है तो बिकल्प सी गलत दिया था लगल था रहें सोहागी बरवण जो है महाराज गंज में महाराजज्गम बहुत अच्छागाओं है ये जिला. तो आगे चले हम लोग, यह उत्तर आपका C होगा. 28 हो गया, 29 हम लोग देखते हैं क्या है. 29 में सात्यों, 2 सूची दिया है हमें. तो इन दोनों सूचीयों में, पहले में दिया है B से, और दूसरे में दिया है सूची कौन किस बिस है कौन सा बिस है किस सूची से है उसों बताना है तो साथियों यहाँ पर वन जो है वो समोर्थी सूची से है यह बिल्कुल सही बात है सेयर बाजार जो है वह सेयर बाजार हमारा करा है डाग घर पहले तो यहाँ देखें नीचे से देखकर आते हैं इलिमिनेट हो जाएगा हमारा जन स्वास्त जो है राज सूची से संबंदित है यह सही है जन स्वास्त हमारा राज सूची संबंदित है और यहाँ पर सेयर बाजार दिया है साथ यह सेयर बाजार समवर्ती सूची से नहीं बल्कि संगी सूची से है तो यह गलत हो जाएगा और डाग घर बचत यह संगी सू सूची में से होगा तो यहां यह संग सूची से भी रहेगा तो तीस समलोग अब देखें थर्टी नाइन थर्टी तो यहां पर कराए साथियों हाल ही में नीती आयोग द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार 2019 से 21 की अवधी में उत्तर प्रदेश में नियुनतम बहु आयामी निर्धनता का अनुपात वाला जीला है यानि पूछ रहा है जो नीती आयोग ने अपनी रिपोर्ट जारी की थी 2019 से 21 की अवधी में तो उत्तर प्रदेश में ऐसा कौन सा जीला है जहां पर नियुनतम बहु आयामी गरीबी वाला है नियुनतम यह मल्टी डायमेंशनल पावर्टी इसको जानते हैं आपनों मल्टी डायमेंशनल पावर्टी का मतलब यह जो जो है यह बहु आयामी गरीब की बात कर रहा है तो यह जो है कहां पर है तो साथियों यहां यह गाजियाबाद में बिकल्प नंबर हमारा सी हो जाएगा सबसे कम यह यह मल्टी डाइमेंशनल जो है पावर्टी गाजियाबाद में है बिकल्प नंबर हमारा यह C हो जाएगा ये वाला उसके बाद साथियों आता है हमारा लखनौ का करम ये लखनौ जो है इसके बाद दूसरे नंबर पर आता है और इसके बाद आता है हमारा कानपूर तीसरे नंबर का और चौथे नंबर पर है गौतम बुद्धनगर तो सारी चीजें मैंने बता दिया ए एक नंबर पर है ही, आगे देखें, एक तीस में सात्यों कह रहा है कि सिरी अन, सिरी अन का मतलब सात्यों मोटा अनाज होता है, जिसे ज्वार, बाजरा, मक्का, ये सब, सिरी अन्न पर बने गीत, एबंडन्स, इन मिलेट्स, मिलेट्स का मतलब ही इंग्लिस में ये मोटा आनाज होता है, एबंड्स, इन मिलेट्स को हाल ही में किस अंतरराश्टी पुरस्कार के लिए नामित किया गया है, तो साथियों ग्रेमी अवार्ड, बिकल्प नंबर सी, तो साथियों लोग देखते हैं, question number 32, इसमें क्या करा है, करा है, उत्तर परदेश की सरवाधिक जन संख्या वाली जो जन जातियां है, या जन जातियों का समू है, तो उनकी संख्या को अवरोही करम में हमें बताना है, सेट, तो जो भी बनता है, यानि अवरोही करम का मतलब जो सबसे ज़्यादा जिनकी संख्या है, फिर उससे कम, फिर उससे कम, फिर उससे कम, फिर उससे कम, इसे बताना है, तो सबसे ज़्यादा साथियों जो है, उत्तर परदेश में जन जातियों की संख्या लगबक 5 पर होना चाहिए तो गोंडे यहां पहले नमबर पर है यहां है यानि अब कलियर हो गया या तो उटक यह तो यह होगा यह सब नहीं हो सकते क्लिएर हो गया हममें इतना तो Defender basically is five hundred गिंग c اतन द्राल पर शांप्या फारवार और तीसे नमबर पर थारू तो खर Pur Ur थारू ये वाला स्ट हमारा बन रहा है तो ये भी गलत हो गया बिकल पड़ी हमारा उट्टर बन रहा है थारू जो है लगवग सवाल लाक के आसपास है तैंपीस में देखते हैं क्या है सितंबर 2019 में जल सकती मंत्राले द्वारा प्रारम की गई ग्रामीर सच्छता रणनीती म तो जल सकती मंत्रा लेके द्वारा शुरूगी गई थी तो ये कितने अवधी के लिए सुरूपी गई थी 10 वर्ष के लिए 2019 से 2029 तर विकल भी सही होगा तो इसमें क्या पूछ रहा है आपसे बहुत बढ़िया करा है कौन सा कथन नए राज्यों के निर्मार के बारे में सही नहीं है तो नए राज्यों कर निर्माड होगा तुसके सिल्सिले में कौन सा सही नहीं है तो सीधा सीधा आप जब सवासारे आपसन को पढ़ेंगे आपके आँख में दोल जो करा है यह यानि 368 के तहर साथियों वो जो जो है सन्मिधान संसोधन से संबन लिए है कोई बड़ा मुद् 368 से नहीं होता है साधान वहमत से तो सीवाला हमारा यहां गलत दे दिया था तो ये 368 के प्रयोजनों के सन्मिधान संसोधन से नहीं होगा यह साधान वहमत से होगा आगे चले और बाकी सब सही है सब को पढ़ लिजिएगा आपको याद हो जाएगा यही सीवाला गलत था 35 में यहां आपको क्या कह रहा है उत्तर परदेश के संदर्ह में कौण सा कथन सुमैलित है उसने बताइगे उत्तर परदेश के परत्थम भित आयो के अध्यजव भालचंद्र शुकला है जी सही बात है और कह रहा है उत्तर प्रथम Orange तो साथियों यह मूर्तजा नहीं है हमारा यही हमारा गलत Chiefités मूर्तजा नहीं है उनका नाम द्याल करके है लियमूर्ति विद Should. विद्याल ाक temps कि यही है तो यह हमारा गलत हो गया तो यही उत्तरों वतव सही है उत्तर प्रथियों मानव अ Thanhya आयोग के प्रथम मद्यच एपी मिस्रा और उत्तर प्रदेश के प्रथम मुक्षूचना आयोग M.A. खान तो बाकी सब सही हैं B वाला गलत था 36 में देखते हैं Q.S. World Q.S. World A.C.A. University Ranking Q.S. World A.C.A. University Ranking A.C.A. 2024 में भारत के कुल कितने उच्छ सिच्छड संस्थानों को सामिल किया गया तो साथियों पूरे बिस्व में जो Q.S. World A.C.A. University Ranking है सबसे ज़्यादा भारत के सिच्छड संस्थान सामिल हुए थे 148 148 सिच्छड संस्थान सामिल हुए थे तो बिकल्प नंबर हमारा A सही होगा और जबकि चाइना के सबसे टॉप पर था तो याद रखेगा और बाकी सब आपको लो भारत जो है टॉप 10 में कोई नहीं आ पाया लेकिन सामिल हुए था 148 और दूसरे नंबर पर चाइना का था तो 27, 37 में क्या करा है 2021, 22 में निमने लिखी देशों में से भारत के निर्यात का सबसे बड़ा भाग मुल्लिम के रूप में बताना है भेजा गया यानि भारत सबसे ज़्यादा निर्यात कहां किया है उसको बताना है तो साथियों भारत जो सबसे ज़्यादा निर्यात किया है वो संयुक तराज अमेरिका में किया है यानि अमेरिका को बना समान ज्यादा बेचा है तो विकल्प नमबर ये हो जाएगा उसके बाद आएगा संयुक तराज अमिरात नाम आएगा उसके बाद चाइना फिर उसके बाद सिंगापूर आगे देखें 38 में तो निमलिखित में से निमलिखित कथन का परिछन कीजिए और नीचे दिये गए सही कोट को चुनिए तो कह रहा है पहला पढ़ोगे तुंग भध्रा भीमा दूद गंगा ये सब किष्णा नदी की सहायक नदियां जी बिल्कुल सही जवाब सही कह रहा है किष्णा नदी का बेसिन साथियों महराष्ट करनाटक ते ये कहा है इसका बिकल्प तो इसका बिकल्प कहा है हमारा ये यहां है दोनों सत्य थार्टी नाइन का देखते हैं कौन सा मूल अधिकार बिदेशी नागरिकों को प्राप्त नहीं है तो साथियों ऐसा कौन सा मूल अधिकार है जो बिदेशी नागरिकों को प्राप्त नहीं तो सीधा सीधा साथियों ऐसे बहुत से मूल अधिकार है जो विदेशी नागरिकों को प्राप्त नहीं है 14, 15, 19, 29, 30, तो ये क्या हैगा यहाँ पर जो अभिव्यक्त की स्वतंत्रा का अधिकार होता है ये बिदेशीयों को प्राप्त नहीं है ये केवल अपने देश के नागरिकों को है तो विकल्ब भी जो है हमारा उत्तर हो जाएगा ये बिदेशीयों को प्राप्त नहीं है बाकी सब है बाई होवे करेंगे सब को सम बिधी की साथ यानि उनके साथ बिधी की समानता होगा प्राण यंदेख्स तंत्रा प्राण वाली बात है तो होगा ही उनका सोषण नहीं किया जाएगा एबी सही है यानि इतना तो मिलेगा ये बिदेशियों को चालीस में देखते हैं थोड़ा सा हम लोग थोड़ा इसको सेट कर लें अब सही है तो कह रहा है कौन सा सही सुमेलित नहीं है तो फिर वही बात नहीं है तो जो नहीं है उसी को पकड़िए तो यहां पर पहला आप लोग हम लोग जब पढ़ते हैं तो यहां पहला क्या कह रह है लेकिन हमें गलत को पकड़ना है सेला जिल कहां है साथियों सेला जिल अरुडाचल प्रदेश में ये भी सही है उस्मान सागर जिल उस्मान सागर जिल साथियों तेलंगाना में है यहां मैं तेल लिख दारा हूँ समझ जाना तेलंगाना में है तो यही गलत हो गया यही हमसे पूछा कौन गलत है यही गलत है उस्मान सागर जहिल तेलंगाना में आन्दपरदेश नहीं जबकि उदय सागर जहिल राजस्थान में है तो सब सही हैं सी वाला गलत था एक तालिस में 41 में क्या है साथियों कह रहा है सही उत्तर दीजिए कथनों को पढ़कर तो सही उत्तर कैसे देंगे भारत में संगमंबर का सरवादीक उत्वादक राज राजस्थान में है यस सही बात है भारत में संगमबर के Prosие भनडारन क्रमशय राजस्थान और जमू कश्मिर में केंदरी थे। तो साथीों ये दूसरा वाला हमारा गलत हो गया उत्हपादन के मामले में जो मारबल्स है संगमबर वहां तो राजस्थान है ये बात सही है लेकिन जो उसके भंडारन के मामलें बात कर रहा है साथियों भंडारन के मामलें में सबसे ज़्यादा जो है इस प्रकार जो है हमारा ये राजस्थान है तो सिर्ष तीन हाँ सही बात है भंडारन के मामलें भी राजस्थान नहीं है त तो कौन सा सही सुमेलित है, तो कौन सा सही सुमेलित है, सातियों, तीन गलत है, एक सही है, उसी को आपको पकड़ना है, तो गो स्वामी समीती जो बनी थी सात्यों य अव्द्योगी वुधटा की चाहनल्छ देवस्व उसके लिए बनीत थे शीदी शीवाथ ये इसकर जला आया तो यह भी गलत होगा रामजानकी समीती जो है सेयर गोटालों से सम्वन्दिक थी यानि ये भी गलत हो गया, ये भी क्यों गलत हुआ, मैंने सही बताया, इसका सही इधर होना चाहिए था, इसका सही इधर, और मलहुत्रा समीती जो बनीची साथियों, ये मलहुत्रा समीती ये किस से समंदित है, बीमा छेतर में सुधार से, तो ये बैंकों में सही नहीं है, ब रिवर्टल नीता से संबंदित है, आगे चले हम लोग, 43 देखते हैं, कथनों पर विचार करके सही उत्तर देना है, तो राश्ट्पती की तरह उपराश्ट्पती का चुनाओ भी अब प्रत्यच यानि इंडारेक्ट होता है, यानि कि जनता नहीं चुनती है, जनता के प्रति बिधान सभाओं के सदस दोनों के चुनाओं में भाग लेते हैं, तो नहीं मेरे भाई, राज बिधान सभाओं के निर्वाची सदस भाग लेते हैं, उपराश्पती में भाग नहीं लेते हैं, उपराश्पती का चुनाओं होता है, तो लोग सभा, राज सभा के राज सभा कि सभी सद तस इसमें विदधान सभा ियानि राजूक विदाहिकाओं भाग नहीं लेते हैं 1 यह गलत हो गया तो 43 का हमारा क्या हो जायएगा साथियों कहां गया हमारा 43 परष्ण तो दिख नहीं रहा है किदर गया इधर आ गया तो केवल यहां पर हमारा एक सही होगा विकल्प ए 44 में देखते हैं यहां पर 44 में साथियों क्या कह रहा है हमसे एक तरफ फसल दिया है और दूसरी तरफ सरवाधी कुद्पादन दिया है कौन सा फसल कहा सबसे ज़्यादा उगाई जाती है उसके बारे हमें बताना है साथियों बहुत बढ़ी है तो इसमें बाजरा दिया है तो जो सबसे ज़्यादा हमें किलियर हो उसी को हम सबसे अच्छे से पहले मिलाएं यहाँ पर उसी को सबसे अच्छे से हमें मिलाना है तो दाल जो है साथियों यह है गुजरात में सबसे सरवादिक होती है यह गुजरात में आ जाएगा मुंगफली जो है यह तमिल नाडू में आ जाएगा साथियों यह मुंगफली तमिल नाडू में आ जाएगा और बाजरा जो है हमारा मध्य प्रदेश में आ जाएगा और मक्का हमारा पश्चिम बंगाल में तो एक तीन चार ये वाला भी वाला हमारा उत्तर सही होगा ये वाला आगे देखें हम लोग 45 का 45 में साथियों क्या करा है कौन से निमलिखित राजियों में कौन भारत में उनका सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है तो उनका सबसे बड़ा उत्पादक राज साथियों राजस्थान है विकल्प नमबर ए 46 में करा है भारत में साच्छर्टा सरवाधिक प्रतिसत ब्रिद्धी देखी गई थी तो साथियों 2000 जो है ये 1991 से लेकर 2001 के बीच लगभग 12 प्रतिसत साच्छर्टा बढ़ी थी और उसके बाद ये 2001 से 2011 के बीच 8 प्रतिसत बढ़ी के वल तो सबसे जादा अब तक यो है इसमें 91 से 2001 के बीच साच्छर्टा में ब्रिद्धी देखी गई थी तो 47 में देखते हैं क्या कह रहा है हमसे तो साथियों 47 में क्या है यहाँ पर देखते रहेगा बहुत पढ़िया तो एक में कह रहा है UNDP संयुक्तराज विकास कारकरम दोरा जारी एशिया प्रशांत पर 2024 छेतरी विकास रिपोर्ट में भारत के संदर में कौन सा कथन सई है तो बताना है 2015-16 से 2019 से किस के बीच बहुयामी गरीबी में रहने वाली आबादी का हिस्सा 25 प्रतिसत से गिर कर 20 प्रतिसत रह गया तो नहीं मेरे भाई 25 प्रतिसत से गिर कर यह 15 प्रतिसत रह गया तो यह 15 होना चाहिए था ति यह गलत हो गया भारत 2002-2022 के बेच प्रतिव्यक्ति आए 442 डालर से बढ़कर 289 डालर हो गया ति यह बात सही है नेती आयो के रिपोर्ट में यह बात बताई गया थी यह 22 सालों में ब्यक्ति का जो है प्रतिव्यक्ति आए इतना से इतना हो गया तो दो के वाल यहां सही है यह वाला 48 48 में क्या है साथियों मैचिंग वाले सवाल है तो देखें यहां पर क्या होगा बढ़ियां सवाल है साथियों में तो यहां पर देखिए गध्यान से, सूची एप, सूची दो, दो सूचियां हैं, और दोनों सूचियों में हमें मिलाना है, तो एकदम दिमाग थोड़ा सा अच्छे से लगाईए, कुछ करना नहीं हो, कोई दम इस परशन में नहीं है, देखिए क्या है, जो ओट देने की जो और क्या किया गया, संपत्ती के अधिकार को मौलिक अधिकार से हटा दिया गया, इसे एक कानूनी अधिकार पना दिया गया, यह 44 समिदान संसोदन के माध्यम से, तो यह हो गया हमारा, अब देखें, हमारा दो से काम बन जा रहा है, कि नहीं बन पा रहा है, तो हमारा जो है सी वाला एक पर जाना चाहिए सी वाला एक पर और बी वाला चार पर तो यह दोनों में हैं यहां पर भी है यहां पर भी है यानि अब हमें यह लगा कि यह उत्तर नहीं हो सकता यह उत्तर नहीं हो सकता दी वाला भी तो इसके हिसाब से अब हमारा कौन होगा जो है प्रस्तावना में तीन सब्द जोड़े गए थे सपा समाजवादी पंत निर्पेच और अखंडता यह सब्द तीनों जोड़े गए थे यह मैंने बता दे यानि डी के पास दो होगा तो यह कहां पर होगा उत्तर हमारा बी हो जाएगा किलियर हो गया और जो एक वचा है वो तो वही जाएगा उसका कोई चारा नहीं है उन्चास में देखते हैं क्या है उन्चास में साथियों सही सुमेलित हैं तो कौन सा युगम हमारा सही सुमेलित है उसको बताना है तो यानि बिकल्प में पढ़कर पहले हमें बताना होगा तो नल्ला माला पहाड़ियां आं प्रदेस तिहंगाना के मद्ध और 비 कल्फ हमारा सी हो जाएगा उन्चास का सी हो जाएगा हमारा उत्तर शाथियों बहुत बढ़ियां हम लोग चलते हैं अब अगला प्रशन देखते हैं tuk 50 पिया ह् ужुए टोraci शीखर सूची दो दिया है भारत के जो है राज दिया है इस तरह से हमें मिला देना है मिला ये देखिए इसका मिला जो आप विकल्प है अगले पेश पर है इसका तो गुरु शीखर हमें पता है साथी हो अरावली की पहाड़ियां के सबसे उच चोटी है गुरु शीखर और कोली की पाणियां कहां है राजस्थान में है तो ये इस पर चला आएगा और नंदा देवी कहां है साथी हो उत्तराखंड में है और ये नंदा देवी जो है उत्तराखंड में है कंचन जंगा सिक्किम में है और गौर लाटा ये च्छतिस गड़ में है तो पचासवक मैं आ को मैं दिखाता हूँ, तो हम लोग question number 56 देखते हैं, इसमें क्या है 56 वाले में, तो देखें यहाँ पर हमें क्या दिया है 56 में, इसमें दिया है सूची एक, सूची एक दिया है वश्डव मंदिर और मतलब इसमें और दूसरा दिया है अस्थान, तो इसी को हमें मिला देना है स स्थान दिया है, इसी को मिलाइए, कैसे मिलाएंगे साथ हैं यहाँ पर, जो द्वारिका धीस मंदिर है साथ हूँ, द्वारका गुजरात में है, यहाँ पर यह इससे मिल जाएगा, बिश्डु का जो है यह दशावतार मंदिर जो है उत्तरपरदेश के देवगड में है, ललिपपुर में, तो यह यहाँ पर चलाएगा, जगरनाथ मंदिर पूरी ओडिशा में है, बिश्डु मंदिर एरण मद्वद्परदेश में है, तो हमारा कहाँ चलाएगा साथियों, ए आएगा 2 पर, बी आएगा 1 पर, तो यह सी वाला उत्तर होगा, सी आएगा 4 पर, डी कथन है साथियों, इसको बता दीजिए आप, तो बेसनगर कौन सा कथन सही है, उसे पढ़कर हमें सही उत्तर देना है, तो बेसनगर के गर्डु इस्तंबलेक से यह पता चलता है कि हेलियो डोरस ने भागवत धर्म गड़हर किया था, तो साथियों यह बात सही है, तो और हो जाएगा, केवल एप, डी हो जाएगा, यह साकल का निवासी नहीं था, यह जो है, जो यवन का राजदू था, यवन का था, साकल का नहीं था, आगे देखें, अठावन का, तो जनगर्ना 2011 के हिसाब से सवाल पूछ रहा है आप से, राजों में सरवाधिक नगर राज्य हैं, तो कहां पर सरवाधिक नगर राज्य हैं, सबसे ज़्यादा जो है, तो सबसे ज़्यादा आपको मालूम होगा, गोवा में है, लेकिन गोवा नहीं दिया है, अब क्या करेंगे, सबसे ज़्यादा तो गोवा में है, 62% सहरी करण हो चुका है, यह नहीं है, अब क्या कर नहीं है तो उसके बाद कौन सा होगा साती हो मिजोरम नहीं तो तमिल नाड़ू 48 यहां तमिल नाड़ू तीसरे नंबर पर है तो यहां 48 प्रतीसा सारी करण है तो यानि नगरी के रिए तो तमिल नाड़ू हो जाएगा हमारा पहला गोवा दूसरा मिजोरम यह सब छे नहीं तो तीसरा ही हमें लगाना पड़ेगा, क्योंकि तीन भाई आपको चार भाई हो, ऊपर के दो नहीं हैं, नीचे के दो हैं, तो जो उसके साथ रहेगा, वही अपने आपको बड़ा कहेगा न, यह थोड़ीन कहेगा कि भाईया हैं, शेचे criticized, फिप्टीनाइन कर करेखा नहीं गुजड़ती हैं, कर करेखा किस देश से नहीं गुजड़ती हैं, आप लोग यह भी यात कर लेज़े उत्तर प्रदेश के किनकिन राज़ों से भारत किन-किन राज्यों से गुजरती, यह भी याद कर लीजियेगा. यहाँ इरान से नहीं गुजरती है. दिकल्प नंबर C सौधी अरब से कुजरती है, मिस्र से भारत, मियामार, चाइना, चीन, तमाइन, पशियम, बंगाल. तो इस सब है, इरान से नहीं गुजरती है. उनका प्रतीक चिन्ह दिया है, उसी को मिला देजिए साथियों, बहुत बढ़ियां, तो यहां पर अजीत नात साथियों हाथी, इनका प्रतीक चिन्ह है, यह हो जाएगा, और यह पदम प्रभ जो है, यह कमल पे चला जाएगा, यह भी सही है, तो ए वाला हमारा दो पर, डी वाला तीन पर, तो हमारा ए उत्तर होगा, यही वाला उत्तर होगा हमारा, और बी वाला हमारा ए पर चला आएगा, एक बचा है, यह डी पर चला आएगा, सी वाला चार पर, चले हम लोग अगले प्रशन पर 61 में, तो साथियों करा इजराहिल किसके साथ सीमा साजा करती है, तो इजराई साथियों लेबनान, सीरिया, जार्डन, मेसर से सीमस आजा करती है, ये वाला हो जाएगा 62 में, तो साथियों 62 में देखते हैं हमारा फिर मैचिंग वाला सवाल है एक तरफ हमें भारती नगर दिये हैं, दूसरी तरफ प्राचीन नाम दिया है तो इसका हमें मिला देना है, मिला कर जो सेट बन रहा है, उसे बता देना है तो साथियों हमारा चमपा, तो भारती नगर और उसका प्राचीन नाम, तो चमपा का प्राचीन नाम मालिनी था साथियों, ये बात सत्य है कन्योज का नाम इसी से मिलता जूलता है कान्य खुब्ज ये है इसका ये हो गया हमारा और ये देखें हमारा दो से काम बना बी वाला एक पर सी वाला चार पर बी वाला एक पर सी वाला चार पर तो दो जगह है ए और डी में तो इससे काम नहीं बनेगा तो पाटली पुत्र प हो जाएगा हो गया हमारा तो 62 का हमारा अब यहां पर जो हमें उत्तर बताना है कौन सा हमारा उत्तर होगा कौशा भी वग से हो गया तो यहां पर हमारा एक, दो, उल्टे, दो, एक, तीन, चाग, बी हो जाएगा उत्तर, ये बी वाला, आगे देखें, 63 में क्या है, 63 में साथियों कह रहा है, इसमें 63 में कह रहा है, हमसे कौन सा सही सुमेलित है, जो सही सुमेलित है, उसी को बताईए, उपारदित लच्छडों की वन्शागती सि सितां, तो लैमार्क ने दिया था ये, यानि जो जितना अपने अंगों का इस्तेमाल करेगा, उसका अंग उतना बड़ा हो जाएगा, ये लैमार्क ने दिया था ये, ये तो सही है, तो ये वाला बात सही है यहाँ पर, तो लैमार्क ने दिया था ये, तो सही यही है, अच प्राकृतिक वरण का सितांत जो दिये हैं यह डार्वीन ने दिये हैं यानि यह उल्टा दे दिया है यह इधर चला आएगा यह इधर एक दूसरे के उल्टे होंगे तब सही होंगे और ओपरान अउधारणा ओपरान अउधारणा कौन दिया है साथियों जैकब एंड मोनाड जै एंड यम जैकब मोनाड ने दिया है तो यह नहीं है तो फिलाहल एह हमारा सही है 63-64 देखते हैं अब हम तो 64 में क्या है साथियों कौन सा सही सुमेलित नहीं है एक तरफ अस्थल दूसरा तरफ छेत्र तो साथियों यह गेड्रोसिया बलूचिस्तान में है अराकोसिया कंदहार में है अरिया हिरात में है और यह पारोप मिसादे लहावर में नहीं है तो यही हमारा डी वाला जो ह यह है जो है गलत हो गया तो यही डी वाला हमारा यह कहां है काबुल घाटी में है काबुल घाटी आगे चलें 65 में 65 में क्या आयसा थी हो किरिशी बित्प्रदान करने में योगदान के संदर में 2021-22 के लिए आरोही करम है आरोही करम पूछा है सातियों तो यही हमें बताना है आरोही यानी सबसे कम फिर सबसे ज़्यादा सबसे ज़्यादा सबसे ज़्यादा बढ़ते करम में तो किरिशी बित्प्रद इसी को ध्यान में रखिए नहीं तो गलत हो जाएगा तो सबसे ज़्यादा यह जान लेजिए जो रिड दिया है वाड़ी जीग बैंक ने दिया है तो वाड़ी जीग बैंक सबसे ज़्यादा होना चाहिए कहां है वाड़ी जीग बैंक तो ये किवल यहाँ पर है वाड़ी जीग बैंक सबसे ज़्यादा फिर सहकारी फिर छेतरी के आमिड बैंक बिकल्प नंबर A हमारा सही उत्तर होगा 65 का कौन सा हो जाएगा हमारा 65 का उत्तर A हो जाएगा हमारा बहुत बढ़ी हैं आगे चलें 6-6 में देखते हैं क्या है देखें इसमें भी मिलाने वाला सवाल है साति हमारा एक तरफ हमें यहां पर दिया है वाज्यानिकों के नाम दूसरी तरफ उनका अविस्कार तो एक चीज हमें पता है अलफ्रेड नोगल यह बिसफोटक डानामाइट का अविस्कार किये थे बहुत बढ़ीयां यह हो गया हमारा और मैडम क्यूरी जो है रेडियम का प्रिथिक करण यानि रेडियम की कोज की थी यह यह हो जाएगा और चार्ल्स डार्विन विकास का सिर्दांद दिये थे तो चार्ल्स डार्विन विकास का सिर्दांद दिये थे हमारा तो हमारा यह कट गया अच्छा कहां गया कट कर तो कहां गया अच्छा यह यहां पर आया है तो एक तरफ यहां बैगानिकों के नाम था दूसरे तरफ अविस्कार हुआ क्या विस्कार की यह थे तो मैडम क्यूरी रेडियम से संबन दी थी यह अल्फरेड यह डाइनामाइड से और चाल्स डार्विन इससे और यह वाला इससे आ जायता है तो ए हमारा 2 पर बी 3 पर सी 1 पर और डी 4 पर तो यह वाला यह हमारा उत्तर होगा बी वाला उत्तर बी आगे बढ़ें संसठ में देखते हैं क्या है संसर्ट में साथियों क्या कह रहा है हमसे नहीं है साथियों कौन नहीं है तो एक कुल्लूक भठ है और एक मिघा तिथी है तो तीन और चार नहीं है तो डी नहीं होगा यहीं नहीं तो अनसर्ट देखते हैं क्या है साथियों बहुत सिंपल सा परशन है बढ़ियां सा परशन है एक तरफ दिया है हमें प्रमुख युद्ध दिया है उसका वर्स दिया है मिला दीजिए पानी पत का दिती युद्ध अकबर हेमु के बीच 56 में 1556 कन्योश का युद्ध 1544 का दिश पिश्पच्पन तो ये वाला हमारा हमारा ये सही होगा उत्तर ईवाला ये उत्तर हमारा सही है आगे चले 69 इसिश्टी नाइन पर अगर हम लोग देखते हैं एक तरफ उसकड़ बंदी चक्रवाद दिया है दूसरी तरफ जो है देश का नाम दिया दिया है तो बिली बिली जो उसकड़बंदी चक्रवाथ है आस्टेलिया संबंदित है हरीकेन यूएसे से संबंदित है टाइफून चीन जापान से संबंदित है और ये बागियो इस से संबंदित है तो ये हमारा विकल्ब भी हो जाएगा ये भी उत्तर बहुत बढ़ियां आगे चलते हैं हम लोग सत्तर को देख लें तो सत्तर को देखते हैं क्या मिलता है हमें कौन सा कथन सही है तो पहला यह बाबर नामा ने बाबर नामा की रचना थारसी भासा में की थी तो नहीं मेरे भाई बाबर एक मात्र ऐसा सा सक्था तो जो अपना जीवन परिच है जो है तुर्की भासा में लिखा है थारसी में नहीं लिखा है तो एक जहां होगा वो गलत हो जाए क्योंकि सही पूछा है तो सही में एक नहीं रहना चाहिए ये नहीं रहना चाहिए ये नहीं रहना चाहिए और ये और जानते हैं जो राम मंदिर गिरा कर बाबरी मस्जिद बनाया था, ये मीर बाकी ने, और मीर बाकी बाबर का जो है सेना नायक था, हुमायू का नहीं, अप लोग सुनते होंगे, बाबर ने राम मंदिर गिरा दिया, तो बाबर का सेना पती ने गिराया था, वही मीर बाकी ने, तो ये चा गलत है, आगे देखे हम लोग 70 हो गया, तो साथियों 70 question हो गया हमारा, अब हम लोग जो है आधा हो गया, समय बहुत हो गया, तो आधा बचाए 70 और 80 question डेड़ सो प्रशनों की ये testories थी, तो 70 question हमने solve कर लिया है, इसके बाद 71 से लेकर हम लोग 150 तक solve करेंगे, बीडियो के part 2 म क्योंकि साथियों बीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, हमें भी problem होगी, आपको भी होगा, तो साथियों अच्छे से करेंगे, दो part में करेंगे, just easy के बाद अगला part आएगा, तुम लोग मिलते हैं, बीडियो के part 2 में, तक तक के लिए, नमस्कार जैए.